हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है। Find all pairs of consecutive odd positive integer. ध्यान देना इस वर्ड पर। पहली बात तो पेयर बनाने को बोल रहा है, ठीक है। दूसरी चीज कंसेक्यूटिव बोल रहा है, कंसेक्यूटिव मतलब है कंटिन्यूटी। ऑड नंबर, अब ऑड नंबर मान लो 1 है तो 1 के बाद जस्ट नेक्स्ट ऑड नंबर कौन सा होगा हमारे पास, 3, इसके बाद जस्ट क्या होगा 5, उसके बाद क्या होगा 7, ऐसे बहुत सारे हो सकते हैं। अब इनमें से पेयर बनाना है, पेयर मतलब अगर 1 लिख लिया आपने तो अगला पेयर 3 के साथ होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो कंसेक्यूटिव उसके जस्ट नेक्स्ट डिजिट है। अगर 3 ले लिया तो जस्ट 5 होना चाहिए, बट हम कौन से पेयर लें ये पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, मान लो अगर एक ऑड नंबर इसमें से x है तो उसका जस्ट अगला एक ऑड नंबर कितना होगा, प्लस टू करने पर पता लगेगा। अगर ये x है तो इससे जस्ट अगले में कितने का गैप है, 2 का गैप है। इसका मतलब let let one odd positive integer मैं लेट कर रहा हूं x है, तो आपके पास अदर ऑड पॉजिटिव इंटीजर कितना होगा, ऑब्वियसली बात है उसका जस्ट नेक्स्ट यानी x प्लस टू करके पता लगेगी ये बात, ठीक है सर। अब आगे सुनना, x प्लस टू, अब ये बोल रहा है both of which are smaller than 10। एक बात कंफर्म है कि जो दोनों नंबर निकल के आएंगे वो 10 से लेस देन होंगे, ठीक है sir. Such that their sum is more than 11। अब ये इंपॉर्टेंट चीज है ना, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, क्या बोल रहा है, such that their sum is, यानी इन दोनों का जो सम होगा is more than 11, 11 से मोर देन है ना। तो ये 2x हो गया, 11 माइनस टू हुआ कितना हो जाएगा 9, 4.5, यानी x की वैल्यू 4.5 से बड़ी लेनी है आपको, ठीक है सर। अब x की वैल्यू 4.5 से बड़ी क्या क्या हो सकती है, सो x इक्वल्स टू 4.5 से जस्ट बड़ी वैल्यू होनी चाहिए और वो ऑड भी होनी चाहिए, कंडीशन ये है, है ना। तो 4.5 से जस्ट बड़ी वैल्यू जो ऑड होती है वो 5 होता है, 5 के बाद ऑड नंबर कौन सा होता है, 7 होता है, 7 के बाद ऑड नंबर कौन सा होता है, 5 हो गया, 7 हो गया, 9 हो गया, ये नंबर हो सकते हैं भाई x की वैल्यू ग्रेटर देन। अब इसने एक कंडीशन बोल दी थी यहाँ पर, both of which are smaller than 10, वो 10 से छोटे भी होने चाहिए नंबर, तो इसके हिसाब से तो ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है, बिल्कुल सर कर रही है। अब आप थोड़ा सा ध्यान देना, अगर मैं यहाँ पे पेयर बनाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे पेयर बनाता हूँ तो कैसे पेयर बनेंगे, hence pairs of consecutive odd positive integers are, अब ध्यान देना, अगर मैंने पहला नंबर यहां से 5 उठाया तो 5 के साथ प्लस टू करने पर नेक्स्ट ऑड नंबर क्या मिलेगा मुझे, 7 मिलेगा, ठीक है। अगर मैंने मान लो 7 उठाया तो 7 के साथ प्लस टू करने पर तो ऑड नंबर क्या मिलेगा मुझे, 9 मिलेगा। अब अगर मान लो अगला नंबर मैंने 9 उठाया तो अगला नंबर क्या हो जाएगा, प्लस टू के 11 हो जाएगा। बट इसने कंडीशन क्या दे दी है, both of which are smaller than 10, 10 से छोटे होने चाहिए, इसलिए हम केवल यही रोक देंगे इसको, है ना, केवल यही रोक देंगे, नेक्स्ट वाला पेयर हम नहीं बना पाएंगे 9 से। तो x की वैल्यू हमें क्या लेनी है आपकी, 5 एंड 7 लेनी है ओनली। समझ में आया क्या रीजन है? तो रीजन समझा करो चीजों का तो क्वेश्चन अच्छा याद रहता है आगे तक, ठीक है, कंसेप्ट उसका। नेक्स्ट देखेंगे 24 नेक्स्ट स्लाइड में।